और आया के सदर कोतवाली शेत्र मेज जिला कोट के सामने महिला वकील ने एक मुनशी की चपपलों से पिटाई कर दी 15 सेकंड में ही महिला वकील ने मुनशी को 15 चपपले मारे पिटाई का वीडियो सोशल मीज्या पर जमकर वाइरल हु रहा है शेत्र अधिकारी सुरेंद्र नाथ यादव ने बताया कि दोनों पक्षों ने एक दूसरे के खिलाब तहरीक दी है मुकदमा दर्स कर लिया गया है मामले की जाँच कर कानूनी कारिवाई की जाएगी पूरे प्रक्णर की तो यह पता चला है कि उसमें पिटाई करने वाली महिला एक अधिवक्ता है और जिसकी पिटाई कर रही है वो अधिवक्ता के बस्ते पे काम करने वाला मुनसी है मुंसी पहले पिटाई करने वाली महिला दिवक्ता के वहां ही काम कर रहा था कुछ दिनों से वो दूसरे एडुकेट के साथ में काम करने लगा था कल मोबाइल फोन पर उनमें आपस में कुछ कहा सुनी हुई थी जिसके उपरांत आज कचैरी में आने पर फिर उनमें आपस में बाचीत हुई जिसके उपरांत मेला दिवक्ता द्वारा मुंसी की पिटाई की गई है पूरे प्रकरण में मुंसी द्वारा तहरीर कुटवाली में दी गई है दारीर के अधार सब्सक्राइब बंजिकित किया जा रहा है और आगे बैदानी कारी